जय हिंद साथियों, नमस्कार, नमस्ते, गुड इवनिंग। आप सभी साथियों का Gk CLASSES में हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। मैं नरेंद्र एक बार फिर से आप सभी के लिए UP B.ED GK की क्लास लेकर हाजिर हूं और आज की इस क्लास में हम लोग बहुत ही शानदार प्रश्नों के साथ क्लास की शुरुआत करेंगे। तो जो भी साथी चैनल पे नए आते हैं सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, उसके बाद में आपको बेल आइकन को प्रेस करना है तथा ऑल पर क्लिक करना है ताकि जो भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन हो वो आपको समय के अनुसार मिलता रहे। क्लास अगर आपको पसंद आती है क्लास को लाइक कीजिए, अपने सभी साथियों में शेयर कीजिए और हाँ साथियों कमेंट करके ज़रूर बताएं क्लास आपको कैसा लगा या फिर आप कोई क्लास के बारे में सुझाव देना चाहते हैं तो आपका स्वागत है। क्लास की pdf फाइल पाने के लिए हमारी टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए, इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ठीक है, तो चलिए साथियों हम लोग क्लास की शुरुआत करते हैं और आप लोग शेयर करते रहिएगा। चलिए बात करते हैं पहले प्रश्न की। पहला प्रश्न कहता है कि भारत में सर्व शिक्षा अभियान कब चालू किया गया? ऑप्शन ए है 1998 से 1999 में, ऑप्शन बी है 1999 2000 या ऑप्शन सी 2000 2001, ऑप्शन डी 2001 से 2002 के बीच। यानी आपको बताना है कि इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है, अर्थात भारत में सर्व शिक्षा अभियान कब चालू किया गया। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 2000 2001। तो साथियों अगर हम लोग सर्व शिक्षा अभियान की बात करें तो भारत में सर्व शिक्षा अभियान की शुरुआत वर्ष 2000 से 2001 के बीच में प्रारंभ किया गया और यह एक निश्चित समय के भीतर भारत में एक निश्चित समय के भीतर प्रारंभिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण लक्ष्य को प्राप्त करने के दृष्टिकोण से भारत सरकार द्वारा चलाया गया एक महत्वपूर्ण कार्यक्रम है और इस अभियान को देश भर में राज्य सरकारों की सहभागिता से चलाया जा रहा है। बात करें प्रश्न नंबर दो की, कमांड कंट्रोल प्लस वी का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन ए पोस्ट करने में, ऑप्शन बी पेस्ट करने में, ऑप्शन सी हटाना या ऑप्शन डी अलग करना। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी पेस्ट करने में। कमांड कंट्रोल प्लस वी का प्रयोग पेस्टिंग से संबंधित होता है। यह क्लिपबोर्ड में कॉपी या कट किए हुए आइटम या टेक्स्ट को पेस्ट करने से संबंधित होता है। ठीक है, तो अगर आप कंप्यूटर चलाए होंगे तो आपको इसका नॉलेज होगा, आप जानते होंगे। चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर थ्री के।
राष्ट्रपति को राष्ट्रपति पद की शपथ कौन दिलाता है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, हर बार हर परीक्षा में ये प्रश्न पूछा गया है, बहुत ही शानदार प्रश्न है। ऑप्शन ए कहता है कि भारत का मुख्य न्यायाधीश, ऑप्शन बी कहता है भारत का उपराष्ट्रपति, ऑप्शन सी है राज्यपाल, ऑप्शन डी है लोकसभा का अध्यक्ष। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, भारत का मुख्य न्यायाधीश भारत के राष्ट्रपति को राष्ट्रपति पद का शपथ दिलाता है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 60 के अनुसार भारत के राष्ट्रपति को उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश या फिर उसकी अनुपस्थिति में वरिष्ठतम न्यायाधीश द्वारा पद की शपथ दिलाई जाती है। तो अनुच्छेद 60 जो है वो राष्ट्रपति की शपथ से संबंधित है और उसको शपथ जो है वो भारत के उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के द्वारा दिलाई जाती है। अगर मुख्य न्यायाधीश नहीं है तो उनकी अनुपस्थिति में वरिष्ठतम जो न्यायाधीश होते हैं उनके द्वारा शपथ दिलाई जाती है। I hope आपको समझ में आया होगा। चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर चार। मौलिक अधिकार प्रतिस्थापित है। ऑप्शन ए है भाग दो अनुच्छेद पाँच से ग्यारह में, ऑप्शन बी भाग तीन अनुच्छेद बारह से पैंतीस में, ऑप्शन सी भाग चार अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन में, ऑप्शन डी भाग चार क अनुच्छेद इक्यावन के में। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी भाग तीन अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक। ठीक है, तो संविधान के भाग तीन में अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक उपलब्ध अधिकारों को मूल अधिकारों की संज्ञा दी गई है। मूल अधिकारों से तात्पर्य होता है कि राजनीतिक लोकतंत्र के आदर्शों की उन्नति से है, अर्थात ये अधिकार जो होते हैं ये देश में व्यवस्था बनाए रखने के साथ ही राज्य के कठोर नियमों के विरुद्ध नागरिकों को स्वतंत्रता प्रदान करते हैं, इसलिए इन्हें मौलिक अधिकार कहते हैं। ठीक है, और हाल ही में जो संपत्ति का अधिकार था इसे मौलिक अधिकार से हटा दिया गया है। ठीक है, चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर पाँच की। भारत के पहले सुपर कंप्यूटर का क्या नाम है? ऑप्शन ए है परम एक हजार, ऑप्शन बी परम ईशान, ऑप्शन सी परम आठ हजार, ऑप्शन डी परम शिवाय। तो सही जवाब हो जाएगा साथियों ऑप्शन नंबर सी परम आठ हजार। परम आठ हजार को भारत का पहला सुपर कंप्यूटर माना जाता है। इसमें जो होता है चौंसठ सीपीयू है ना, का प्रयोग किया गया था। और इसका जो वर्ष था, यानी आप याद रखेंगे उन्नीस सौ इक्यानवे इसका अनावरण किया गया था। और यह स्वदेश में सी डैक कंपनी द्वारा वर्ष 1990 में, ये भी आप लोग याद रखेंगे कि सी डैक कंपनी के द्वारा वर्ष 1990 में बनाया गया था। ठीक है, तो भारत का पहला सुपर कंप्यूटर परम 8000 है, यानी option number C is right answer. चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर छः की, लिनक्स क्या है? लिनक्स क्या है? ऑप्शन ए है ऑपरेटिंग सिस्टम है, ऑप्शन बी है एंट्री सिस्टम है, ऑप्शन सी इनपुट सिस्टम है या ऑप्शन डी आउटपुट सिस्टम है। तो इसका सही जवाब जो होगा वो होगा option number A operating system. Linux एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। ऑपरेटिंग सिस्टम एक तरह का कंप्यूटर का कंट्रोल प्रोग्राम होता है जो कंप्यूटर के समस्त क्रियाकलापों अर्थात कार्यों पर नियंत्रण रखता है। तो लिनक्स एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो option A is right answer. बात करें प्रश्न नंबर सात की, भारत में वर्तमान सेना प्रमुख जनरल का क्या नाम है? Option A general Dalbir Suhag, option B general Manoj Mukund Naravane, option C general V K Singh, option D general Bipin Rawat. तो इसका सही जवाब हो जाएगा साथियों होगा वो होगा option number B Manoj Mukund Naravane. General Manoj Mukund Naravane ये भारत में वर्तमान सेना प्रमुख हैं। इनके पहले जो सेना प्रमुख थे उनका नाम था जनरल बिपिन रावत, जिनका हाल ही में दिसंबर में आप कह सकते हैं कि एक वायुयान दुर्घटना में जिनका निधन हो गया। ये हमारे पहले जनरल बिपिन रावत हैं। तो अगर आपसे पूछा जाए कि भारत के पहले सेना प्रमुख जनरल का क्या नाम है, तो उनका नाम है स्वर्गीय जनरल बिपिन रावत। ठीक है, चलिए बात करते हैं इस प्रश्न में जनरल मनोज मुकुंद नरवाने के बारे में। तो वर्तमान में सेना प्रमुख मनोज मुकुंद नरवाने हैं और थल सेना की जो अध्यक्षता की नियुक्ति है वो मंत्रिमंडल द्वारा नियुक्त समिति द्वारा की जाती है और इस पद की अवधि तीन वर्ष या बासठ वर्ष की आयु तक होती है। ठीक है, चलिए अब हम लोग बात करते हैं प्रश्न नंबर आठ की। बंगाल में दोहरी शासन व्यवस्था को किसने समाप्त किया? ऑप्शन ए है Warren Hastings, option B Lord Cornwallis, option C Lord Clive, option D Lord Dalhousie. तो इसका सही जवाब होगा option number A Warren Hastings. Bengal में दोहरी शासन व्यवस्था का जो अंत है वारेन हेस्टिंग्स द्वारा किया गया था। और इसमें हुआ क्या था कि कंपनी जो थी वो इलाहाबाद की संधि के अंतर्गत बिहार, है ना, कंपनी जो थी वो इलाहाबाद के संधि के अंतर्गत बिहार, उड़ीसा बिहार, उड़ीसा तथा बंगाल पर, बिहार, उड़ीसा तथा बंगाल पर क्या कर रही थी? द्वैध शासन लागू किया था। इसके अंतर्गत यहाँ का जो प्रशासन का जिम्मा था वो नवाब को दे दिया गया था, जबकि कर वसूलने के जो अधिकार थे वो कंपनी ने अपने पास रखे थे। तो इस शासन व्यवस्था को वारेन हेस्टिंग के द्वारा जो है वो समाप्त किया गया था। ठीक है, चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर नाइन की। किस संगीतकार को मिर्ची म्यूजिक अवार्ड 2020 के music composer of the year से सम्मानित किया गया? ऑप्शन ए है Pritam Chakraborty, option B Priya Chakraborty, option C Amrita Narang, option D Pratibha Priyadarshi. तो सही जवाब हो जाएगा option number A Pritam Chakraborty. Pritam Chakraborty को मिर्जी म्यूजिक अवार्ड 2020 के music composer of the year से सम्मानित किया गया और सॉन्ग ऑफ द ईयर जो था वो कलंक को तथा album of the year Kesari को प्रदान किया गया था। ठीक है, तो ये मुख्य बातें आप लोग याद रखेंगे। बात करते हैं प्रश्न नंबर दस की। प्रश्न नंबर दस कहता है कि आई जी एन ओ यू के डिजिटल कोश का नाम क्या है? Option A E Arjun, option B E Gyan, option C E Aryan, option D E Raman. तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी ई ज्ञान, है ना। I G N O U, I G N O U के डिजिटल कोश का नाम ई ज्ञान है। ई ज्ञान कोश पर स्टूडेंट और अन्य सभी सेल्फ लर्नर्स के लिए इग्नू के सभी यूट्यूब वीडियोज़, स्वयं courses, material, F B live recorded videos और सेल्फ लर्निंग मटेरियल अपलोड किए जाते हैं। तो इग्नू का जो डिजिटल कोर्स है उसका नाम क्या है? ई ज्ञान है। ठीक है, तो बात करें प्रश्न नंबर ग्यारह की, कौन सा नाम महिला क्रिकेट से संबंधित नहीं है? ऑप्शन ए है झूलन गोस्वामी, ऑप्शन बी है Harmanpreet Kaur, option C Mithali Raj, option D Deepika Kumari. सही जवाब हो जाएगा option number D Deepika Kumari. Deepika Kumari का संबंध क्रिकेट से ना होकर के तीरंदाजी से है। ये एक तीरंदाजी प्लेयर हैं और इन्होंने, दीपिका कुमारी ने वर्ष 2006 में मैक्सिको, नाम याद रहेगा आप लोगों को, 2006 में मैक्सिको में आयोजित वर्ल्ड चैंपियनशिप में कंपाउंड एकल प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक हासिल किया था और ऐसा करने वाली ये भारत की दूसरी महिला थी, मतलब दूसरी महिला तीरंदाजी थी। और इन्होंने वर्ष 2010 में एशियन गेम्स में कांस्य पदक और वर्ष 2010 के कॉमनवेल्थ में महिला एकल और टीम के साथ दो स्वर्ण पदक हासिल किए थे। तो ये बहुत ही शानदार प्लेयर है तीरंदाजी की। तो दीपिका कुमारी का संबंध जो है वो तीरंदाजी से है। बात करते हैं प्रश्न नंबर 12 की। डोगरी भाषा भारत के किस राज्य से संबंधित है? ऑप्शन ए है सिक्किम, ऑप्शन बी है हिमाचल प्रदेश, ऑप्शन सी है जम्मू कश्मीर, ऑप्शन डी है उत्तराखंड। सही जवाब होगा option number C Jammu Kashmir. Dogri भाषा जो है ये भारत के जम्मू कश्मीर, जो कि वर्तमान में आप लोग को पता ही होगा कि एक केंद्र शासित प्रदेश है, है ना। लद्दाख और जम्मू कश्मीर ये दो हमारे नए केंद्र शासित प्रदेश हैं। तो डोगरी भाषा जो है वो जम्मू कश्मीर में बोली जाती है और यह एक प्रमुख भाषा है। वर्ष 2001 में इसे भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया था। कब शामिल किया गया था? 2001 में भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में, है ना, आठवीं अनुसूची में इसे शामिल किया गया था। तो ये option C is right answer. ठीक है, चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर तेरह की कि अफ्रीकी भाषा का प्रयोग मुख्य रूप से कहाँ किया जाता है? ऑप्शन ए है पूर्वी अफ्रीका, ऑप्शन बी पश्चिमी अफ्रीका, ऑप्शन सी दक्षिण अफ्रीका और उत्तरी अफ्रीका, ऑप्शन डी संपूर्ण अफ्रीका। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी दक्षिण अफ्रीका एवं उत्तरी अफ्रीका। यहाँ पे मुख्य रूप से अफ्रीकी भाषा का प्रयोग किया जाता है। अफ्रीका महाद्वीप में आप लोग याद रखेंगे, अफ्रीका महाद्वीप में बुशमैन, है ना, बांटू, बुशमैन, बांटू तथा शामी हामी परिवार की भाषाएं बोली जाती है। शामी और हामी परिवार की भाषा बोली जाती है। कहाँ पे बोली जाती है? ये आपकी बोली जाती है अफ्रीका महाद्वीप में, और मुख्य तौर पे दक्षिण अफ्रीका और उत्तरी अफ्रीका में अफ्रीकी भाषा बोली जाती है। ठीक है, चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर चौदह की। प्रश्न नंबर चौदह कहता है कि राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना अधिनियम कब पारित हुआ? ऑप्शन ए है वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे, पारित उन्नीस सौ छियानवे, वर्ष पारित 2001, ऑप्शन सी वर्ष 2005 पारित 2006, ऑप्शन डी वर्ष 2007 और पारित 2008। तो साथियों, इस प्रश्न में आपसे पूछा जा रहा है कि राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम किस वर्ष प्रस्तुत किया गया और इसे कब पारित किया गया। तो इसका सही जवाब जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना अधिनियम वर्ष 2005 में पारित, प्रस्तुत किया गया और 2006 में इसे पारित किया गया। बात करें राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना अधिनियम की, तो इसका वर्तमान में नाम है महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम, जिसे शॉर्ट फॉर्म में मनरेगा कहा जाता है। तो भारत सरकार द्वारा वर्ष 2005 में राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना अधिनियम, जिसे नरेगा कहा जाता था, 2005 में प्रस्तुत किया गया और इसे संसद द्वारा 2006 में पारित किया गया, अर्थात पूरे देश में लागू किया गया। 2010 में नरेगा का नाम बदलकर 2010 में नरेगा का नाम बदलकर 2010 में नरेगा का नाम बदलकर मनरेगा कर दिया गया, अर्थात महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना अधिनियम कर दिया गया। तो option C is right answer. बात करते हैं प्रश्न नंबर 15 की। एनसीईआरटी के वर्तमान निर्देशक हैं। ऑप्शन ए है राजेंद्र सिंह, ऑप्शन बी है मिथिलेश कुमार, ऑप्शन सी है ऋषिकेश सेनापति, ऑप्शन डी रविंद्र आहलूवालिया। तो इसका सही जवाब होगा option number C Rishikesh Senapati. सबसे पहले बात करें एनसीईआरटी का पूरा नाम क्या है, यानी इसका फुल फॉर्म क्या है, तो एनसीईआरटी का फुल फॉर्म है National Council of Educational Research and Training. इसके वर्तमान निर्देशक हैं ऋषिकेश सेनापति। एनसीईआरटी भारत सरकार द्वारा स्थापित संस्थान है जो विद्यालयी शिक्षा से जुड़े मामलों पर केंद्रीय सरकार एवं प्रांतीय सरकारों की सलाह देने के उद्देश्य से स्थापित किया गया है। तो एनसीईआरटी यानी National Council of Education Research and Training, इसके जो वर्तमान निर्देशक हैं उनका नाम है Rishikesh Senapati. Option C is right answer. बात करें प्रश्न नंबर 16 की, तो प्रश्न नंबर 16 कह रहा है एडुसेट लॉन्च किया गया। एडुसेट लॉन्च किया गया ऑप्शन ए फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे में, ऑप्शन बी अप्रैल 2001 में, ऑप्शन सी सितंबर 2003 में, ऑप्शन डी सितंबर 2004 में। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी सितंबर 2004 में। 20 सितंबर याद रखेंगे आप लोग, 20 सितंबर 2004 को पूरी तरह से शिक्षा पे आधारित एडुसेट जी सेट थ्री को, एडुसेट जिसका पूरा नाम है एडुसेट जी सेट थ्री को श्रीहरिकोटा से प्रक्षेपित किया गया और ये देश भर में शैक्षणिक सामग्री के सह वितरण के लिए कक्षा को उपग्रह आधारित दो तरफा संचार उपलब्ध करता है। तो इसे 20 सितंबर 2004 को पूरी तरह से शिक्षा पे आधारित है ये, और इसको लॉन्च किया गया 20 सितंबर 2004 में। चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर 17 की। प्रश्न नंबर 17 कहता है मानव शरीर का कौन सा अंग इंसुलिन पैदा करता है? ऑप्शन ए है यकृत, ऑप्शन बी अग्नाशय, ऑप्शन सी तिल्ली, ऑप्शन डी पित्ताशय। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी अग्नाशय। मानव शरीर का प्रमुख अंग अग्नाशय इंसुलिन का उत्पादन करता है। बात करें प्रश्न नंबर 18 की, भारतीय संविधान द्वारा कितनी भाषाओं को मान्यता प्राप्त है? ऑप्शन ए है 18, ऑप्शन बी 22, ऑप्शन सी 24, ऑप्शन डी 28। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी 22। तो भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में 22 भाषाओं को शामिल किया गया है। मूल रूप से 14 जो भाषाएं हैं वो हैं आपके असमिया, बंगाली, बोडो, डोगरी, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, मैथिली, मलयालम, मैतई, मराठी, नेपाली, उड़िया, पंजाबी, संस्कृत, संथाली, सिंधी, तमिल, तेलुगु और उर्दू। ये मुख्य रूप से 14 भाषाएं हैं जिनको शामिल किया गया है और वैसे तो आपके 22 भाषाओं को शामिल किया गया है। चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर 19 की। प्रश्न नंबर 19 कहता है कि प्रथम भारतीय महिला ओलंपिक पदक विजेता कौन है? ऑप्शन ए है कर्णम मल्लेश्वरी, ऑप्शन बी है एस चानू, ऑप्शन सी है गीता फोगाट, ऑप्शन डी है एस सी मैरीकॉम। तो इसका सही जवाब होगा option number A Karnam Malleswari.
कर्णम मल्लेश्वरी भारत की पहली भारोत्तोलक है और वे ओलंपिक खेलों में कांस्य पदक जीतने वाली भारत की पहली महिला खिलाड़ी है। मल्लेश्वरी को वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में, है ना, मल्लेश्वरी को वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में अर्जुन पुरस्कार और वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार और वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। तो कर्णम मल्लेश्वरी को उन्नीस सौ पंचानवे में अर्जुन पुरस्कार, उन्नीस सौ छियानवे में राजीव गांधी पुरस्कार और उन्नीस सौ सत्तानवे में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। बात करें प्रश्न नंबर बीस की, देवधर ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? ऑप्शन ए है table tennis, option B football, option C cricket, option D hockey. यहाँ पे हॉकी होगा तो ऑप्शन डी क्या है? हॉकी। तो इसका सही जवाब जो होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, क्रिकेट से। देवधर ट्रॉफी जो है ये क्रिकेट से संबंधित है। देवधर ट्रॉफी भारत की एक घरेलू क्रिकेट प्रतियोगिता है। देवधर ट्रॉफी भारतीय घरेलू क्रिकेट में 50 ओवर not out list एक क्रिकेट प्रतियोगिता है जिसका आयोजन प्रत्येक वर्ष भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड द्वारा किया जाता है, यानी बीसीसी के द्वारा किया जाता है। ठीक है, चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर 21 की। कौन सा रक्त समूह सार्वभौमिक दाता है? कौन होगा यहाँ पे? कौन सा रक्त समूह सार्वभौमिक दाता है? ऑप्शन ए है बी पॉजिटिव, ऑप्शन बी है ए, ऑप्शन सी है A B positive, option D है ओ पॉजिटिव। तो इसका सही जवाब होगा option D O positive. O positive रक्त समूह सार्वभौमिक दाता होता है क्योंकि इसमें एंटीजन तथा एंटीबॉडी का अभाव होता है, जबकि ए बी जो पॉजिटिव है ये यूनिवर्सल ब्लड रिसीवर कहा जाता है क्योंकि इसमें दोनों प्रकार के एंटीजन तथा एंटीबॉडी पाए जाते हैं। तो अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए कि ऐसा कौन सा रक्त समूह है जो यूनिवर्सल रिसीवर है तो वो आपका ए बी पॉजिटिव होगा। और अगर यहाँ पे सार्वभौमिक दाता की बात किया जाए, मतलब ऐसा कौन सा रक्त समूह है जो सभी प्रकार के रक्त समूह को ब्लड डोनेट कर सकता है, तो वो ओ पॉजिटिव होगा। और ऐसा कौन सा रक्त समूह है जो सभी प्रकार के रक्त समूह को रिसीव कर सकता है, तो वो ए बी पॉजिटिव होगा। आई बात समझ में? चलिए चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर 22 की। प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? ऑप्शन ए दूरी की, ऑप्शन बी तीव्रता की, ऑप्शन सी समय की, ऑप्शन डी चाल की। सही जवाब होगा ऑप्शन ए दूरी की।
तो प्रकाश वर्ष दूरी का इकाई है। प्रकाश वर्ष लीप ईयर द्वारा चिन्हित किया जाता है। यह लंबाई की अर्थात दूरी का एक मापन इकाई है और यह लगभग पंचानवे खरब किलोमीटर की होती है। अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ के अनुसार एक प्रकाश वर्ष वह दूरी है जो प्रकाश अपने निर्वात समय में एक वर्ष में पूरा करता है। तो प्रकाश वर्ष वह दूरी है जो प्रकाश अपने निर्वात में एक वर्ष में पूरा करता है। चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर तेईस की। A Hindu way of life के लेखक कौन है? ऑप्शन ए है सुभाष चंद्र बोस, ऑप्शन बी है doctor Rajendra Prasad, option C doctor Sarvepalli Radhakrishnan, option D Pandit Jawaharlal Nehru. सही जवाब होगा option number C doctor Sarvepalli Radhakrishnan. A Hindu way of life के लेखक डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन हैं और ये भारत के पहले उपराष्ट्रपति तथा दूसरे राष्ट्रपति थे। पहले तो उपराष्ट्रपति थे और दूसरे राष्ट्रपति थे, ये दोनों आपको याद होना चाहिए। तो बात करें प्रश्न नंबर 24 की, एशियन ड्रामन पुस्तक के लेखक हैं। ऑप्शन ए है गुन्नार मिर्डाल, ऑप्शन बी है जोनाथन ग्रेगसन, ऑप्शन सी है Mark Twain, option D John Gresham. सही जवाब होगा option number A Gunnar Myrdal. Gunnar Myrdal Asian Raman पुस्तक के लेखक हैं और गुन्नार मिर्डाल स्वीडन के प्रसिद्ध अर्थशास्त्री तथा समाजवादी विचारधारा के व्यक्ति हैं। इनकी मृत्यु जो हुई थी वो सत्रह मई सत्रह मई उन्नीस सौ सतासी में हुई थी इनकी मृत्यु। ठीक है, बात करें आज के आखिरी प्रश्न, प्रश्न नंबर 25 की, एग मार्क का अर्थ है। ऑप्शन ए पर्यावरण संरक्षण चिन्ह, ऑप्शन बी मिट्टी निर्मित पात्रों का चिन्ह, ऑप्शन सी खाद्य एवं बीजों का प्रमाणन चिन्ह, ऑप्शन डी खाद्य पदार्थों का प्रमाण चिन्ह। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी खाद्य एवं बीजों का प्रमाणन चिन्ह होता है एगमार्क। एगमार्क एक ऐसा प्रमाणन चिन्ह है जो भारत में कृषि खाद्य उत्पादों पदार्थों पर लगाया जाता है। जिन उत्पादों पर एगमार्क लगा हो उनके बारे में आशा की जाती है कि ये उत्पाद कुछ निर्धारित मानकों पर खरे उतरते हैं और ये मानक भारत सरकार के विपणन तथा निरीक्षण निदेशालय द्वारा अनुमोदित होते हैं। तो एगमार्क का मतलब एक प्रमाण चिन्ह होता है जिसके द्वारा हम ये कह सकते हैं कि ये प्रोडक्ट, ये उत्पाद भारत सरकार के द्वारा अनुमानित या निर्धारित मापदंडों पर सही खरा उतरा है, है ना, समझ सकते हैं आप इसे। ठीक है, तो साथियों, आज की इस क्लास में हम लोगों ने सामान्य ज्ञान जीके के 25 महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस किया जो पिछले वर्ष आपके बीएड एग्जाम में पूछे गए हैं। तो मेरे साथियों, आपको ये क्लास कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको क्लास पसंद आई है तो क्लास को प्यारा सा लाइक कीजिए और अपने सभी साथियों में शेयर कीजिए और सभी साथी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि क्लास आपको कैसा लगा। सबसे ज़रूरी बात, चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है। तो आज की इस क्लास की यहीं समाप्ति करते हैं, मिलते हैं अगली क्लास में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए, आपका दिन शुभ हो। Thank you, thank you very much. जय हिंद, जय भारत।